गूगल गूरू के नाम से बिश्वबिक ख्यात बिरंदावन के गूरा नगर निवासी गूरू उप्राइब गूगल गूरू से अपने सबाल किये जिसके उत्तर गूगल गूरू ने पलक जपकते ही गूगल गूरू द्वारा सेकंड से कम समय में दिये गए फटा फट उत्तरों को सुनकर नन्ने मुन्ने बच्चों के साथ साथ बल सदस्य भी हैरान रहे गए वहीं CISF यूनिट IOC मत्वा के उपकमाडनेट अभिशे कुमार साहू ने बताया कि गूरू उपाध्ध्या ब्रच की शान है बहुती कम उम्र में गुरू ने सेकंड से भी कम समय में सवालों के जवाब दिये हैं जिसके लिए गुरू उपाध्या को गूगल गुरू के नाम से भी जाना जाता है गुरू को काफी संस्थाओं द्वारा सम्मानित किया जा चुका है नन्य मुन्य बच्चों एवं युबाओं को प्रोटसाहित करने के लिए एकाई परिसर में यह कारिकरम आयुजित किया गया था समय समय पर निरंतर ऐसे कारिकरम होते रहने चाहिए ताकि कारिकरम के माध्यम से बच्चों को प्रोटसाहित किया जा सके एकाई प्रभारी अभिशेक कुमार साहू ने यह भी कहा कि युबाओं एमम बच्चों को प्रोथ साहित करने वाले अने को अने कारिकरम निरंतर आयुजित किये जाते रहते हैं जोसे युबाओं में रास्तिय प्रेम की भावना को जागरत किया जा सके उन्होंने कहा कि इस मौके पर गूगल गुरू और उनके परिबारी जनों को वही समर्ती चिंड भेंग कर बाहुतरी ओड़ा कर सम्मानित किया गया इस मौके पर निरिक्षक ग्रीज कुमार निरिक्षक मानक निरिक्षक डिसी पांडे उप निरिक्षक रोहे उप निरिक्ष उनके माता पिता अर्विन जी माता पिया जी राधे राधे आप आज आए हुए हैं CISF यूनेट लाइन में गूगल गूरू के आप माता पिता हैं गूगल गूरू की एक अलग विस्व पटल पर एक पेंचान है क्या है यह हमारे लिए बड़े सोभागे की बात है कि आप ऐसा मानते हैं लेकिन हम तो यह सोचते हैं जब तक गूरू अपने आपको कहीं स्थाफित ना कर दे तब तक हम उसे सफल नहीं मानेंगे और CISF यूनिट सिर्फ एक यूनिट नहीं यह हमारा परिवार है यहां मेरे पिता ने सेवाएं दी अपनी और आज हम इतने CISF यूनिट का तो मैं कुछ कह नहीं सकता कि उनके अंतरमन में क्या चल रहा है लेकिन हम इतने आज भावक हैं कि जिस जगह हमारे पिता ने सेवाएं दी आज वहां हमारे पिता का जो ग्रांट सन है उनका जो नाती है उसे सम्मानित किया जा रहा है यह हमारे लिए इससे बड़े गर्व की बात तो आज तक तो हुई नहीं अभी तक यह सबसे बड़े जिवार के हर बच्चे के लिए गुरू सदय भी हमेशा मार्क दर्शक बना रहेगा है हमारे साथ गुरू की माता जी है आपको कैसा लग रहा है आज यह सब्से बड़ा प्राउडिबल मुव्मेंट हमारे यह है हम इससे पहले कई जगे गए बर शाद इससे यह प्राउड फ गुरू पाद्याए हैं जो की गूगल गुरू के नाम से विश्विक्यात है गुरू रादे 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 कैसा लग रहा है आज आप आए हूँ है यहां अच्छा लग रहा है क्या कहेंगे आज के बच्चों के लिए आप बच्चे हैं आपसे प्रेना लेते हैं आपके सा लूटी कि आपके बाबा भी फोर्स में थे, आपके तो सबसे घर पर बार में लाड़ ले बाबा अम्मा है, अच्छा लग रा एक आपकी, और अभी देश का नाम रोसन करने के लिए और क्या करना चाहोगे, आगे और क्या क्या करोगे, कैसा है, क्या एक सपना है, बाबा के नाम रो सुन करेंगे देश का नाम भी बाबा के साथ साथ रो सुन करेंगे जाए हमारे साथ हैं CISF Unit IOC मतवरा के कमांडेंड अप्षेकुमार साउजी जी सर आजा पाई आपकी यूनिट में सर गूगल के नाम से जो विश्चित विक्यात हैं कि उपाद्या है हुआ है क्या सरह मैं बताना चाहूंगा कि हम सभी के लिए पूरे सियास इकाई आयोसी मुथरा रिफैंडरी के लिए बहुत बड़ा गर्व का दिन है बहुत ही खुशी का दिन है कि हमारे ही परिवार का एक बच्चा आज हम सभी के बीच में वपस्तित था और आज ये विशेष कायकरम इसलिए हमने आयोजित किया था जिसमें हमारे सभी बलसदस, उनकी धर्मपत्नियां और बच्चे जिसमें सम्मिलित हुए और गूगल गुरू जो की इतना विक्ष्यात और विलक्षन प्रतिभावों का ग्यानी है उस बालक से हम सभी ने आत्मस सभी के लिए परिवार जन्मवालों के लिए बच्चों के लिए और चोंकि गूगल गुरू आज के टाइम में एक सेलिबरिटी है तो हम सब के लिए भी बड़ा ही अच्छा स्चंड था कि हम इनके साथ यहां पर आज फोटो की जा पाए इनके साथ रह पाए और यह कायकर अगर उसने अपने ज्यान का संयोज रखा है अपने अंदर वो खुद जहां भी जाएगा उसका सम्मानी होगा हमने बहुत छोटी से कोशिश की है उस ज्यान को अक्नॉलेज करने की उसे सम्मानित करने की और बहुत-बहुत धन्यवाद भी है उनके पिता अरविंदुपा आज के टाइम में बच्चे को कैसे फोकस रखकर कि उसके करियर में या उसके टाइलेंट को निखारना है यह हमने काफी कुछ सीखा और बड़ा ही उप्योगी सभी के लिए एक आयतन रहा है जैसा कि आप देख रहे थे हमारे साथे सी आईसे प्यूनिट आई योशी मत्रा आप शेक कुमार साहू जी उन्होंने बताया कि आज ये गूगल गुरु यानि की गुरु उपाद्याय रंदावन से शी आईसे प्यूनिट आई योशी मत्रा परिसर में आयो थे जहां उन्हें सम्मानित किया गया सेक्रों बच्चों ने उनके साथ सेल पी ली आज की बबकों ने बताया कि मोबाइल भी दुस्पई नाम के कारण होती है लेकिन बच्चों को देने चाहिए और अच्छी से अच्छी जानकारी अच्छी से जो सुझाब होती है वोने सजेस्ट करती रहने चाहिए समय समय पर बच्चे को अपने फ्रेंड के रूप में रखना अच्छी है मैं देनी सिंग तर्कत मतुला हुआ